नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। लव जिहाद पर बनी फिल्म द केरल स्टोरी पर विवाद बढ़ता जा रहा है। अब केरल विधानसभा के नेता विपक्ष वीडी सतीशन ने कहा कि राज्य में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, फिल्म में दिखाए गए तथ्य गलत हैं, राज्य की छवि बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। केरल में नफरत के बीज बोना संघ का एजेंडा है। उधर फिल्म मेकर्स का दावा है कि यह फिल्म सच्ची घटनाओं पर आधारित है। द केरल स्टोरी का हाल ही में ट्रेलर रिलीज हुआ तो ये फिल्म केरल की बत्तीस हजार औरतों के अचानक गायब होने की कहानी है। ट्रेलर में दिखाया गया कि टेररिस्ट संगठन आईएसआईएस ब्रेन वॉश कर इन महिलाओं को भारत में अलग-अलग टेरर मिशन को अंजाम देने के लिए ट्रेंड कर मिशन पर भेजा जाता है। कांग्रेस लीडर सतीशन ने कहा, मैंने फिल्म का ट्रेलर देखा और ये ट्रेलर गुमराह करने वाला है। इस फिल्म के जरिए बत्तीस हजार लड़कियों के केरल से आईएसआईएस में शामिल होने की गलत जानकारी फैलाई जा रही है। केरल में नफरत के बीज बोना संघ परिवार का एजेंडा है। संघ परिवार लोगों को बांटना चाहता है, हमारे दिलों में नफरत पैदा करना चाहता है। इस फिल्म को रिलीज होने की परमिशन नहीं देनी चाहिए। सतीशन ने आगे कहा, इस फिल्म के रिलीज होने का मतलब है पूरी दुनिया के सामने केरल की बेइज्जती होना। वो किस आधार पर ये कह रहे हैं कि केरल की बत्तीस हजार लापता महिलाएं आईएसआईएस में शामिल हो गई? क्या वो ऐसी एक भी महिला का नाम बता सकते हैं? एनआईए ने सुप्रीम कोर्ट को सौंपी अपनी रिपोर्ट में कहा कि यहाँ इस तरह का कोई केस सामने नहीं आया है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।